तो नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन क्या होता है वो तो अपन ने डील कर लिया था। अब इसमें हमने कल क्या क्या पढ़ा, देखो एक बार तो वापस मैं थोड़ा रिवाइज कराऊं कि इसका मीनिंग क्या था, इसका अर्थ क्या था, वो हमने पढ़ लिया था। ठीक है, फर्स्ट कि NPO क्या होते हैं। दूसरा हमने क्या पढ़ा था कि इसके income के क्या क्या सोर्स होते हैं जो NPO होते हैं, जिसमें हमने मेन क्या बताया था मैंने, अपन किसकी अकाउंटिंग कर रहे हैं, क्लब की, ठीक है, जिसके बहुत सारे मेंबर्स होते हैं। income के क्या क्या सोर्स थे, फिर हमने पढ़ा इसके एक्सपेंस के क्या क्या सोर्स थे। ठीक है, थर्ड हमने पढ़ा क्या, types of types of receipt and payment, यानी रिसिप्ट और पेमेंट के क्या टाइप होते हैं, जिसको हमने दो types में डिवाइड किया, एक रेवेन्यू दूसरा कैपिटल। ठीक है, एक रेवेन्यू प्लस दूसरा कैपिटल। ठीक है, फिर हमने लास्ट में जाते जाते थोड़ा सा एक पॉइंट को डिस्कस किया था, अकाउंट्स कौन कौन से, फाइनल अकाउंट्स कौन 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 से प्रिपेयर करती है कौन, NPO, जिसमें सबसे फर्स्ट हमने देखा रिसिप्ट एंड payment account, दूसरा income एंड एक्सपेंडिचर अकाउंट और तीसरा बैलेंस शीट। क्लियर है? अब अपन इसी को स्टार्ट करेंगे, पूरा चैप्टर जो है यही है फाइनल अकाउंट्स के अंदर। क्लियर? तो आज अपने को सीखना है कि फाइनल अकाउंट में जो हमारा सबसे फर्स्ट अकाउंट जो होता है, फाइनल अकाउंट जो ये प्रिपेयर करती है, उसमें फर्स्ट अकाउंट हम बनाते हैं receipt and payment account. Receipt and payment account का मतलब क्या है? सबसे इजी अकाउंट जो है इसके अंदर वो यही होता है। Receipt and payment account का डायरेक्ट रिलेशन कैश और बैंक ट्रांजैक्शन के साथ है, यानी हमारे बिजनेस में टोटल कितना कैश या बैंक बैलेंस आया, रिसिप्ट कितनी हुई या हमने कितना पैसा चुकाया। ठीक है, तो इसका रिलेशन सिर्फ दो ही चीजों से होगा, पैसा आया कितना, रिसिप्ट कितनी हुई और हमने पेमेंट कितना किया। हिंदी में इस अकाउंट को हम बोलते हैं प्राप्ति व भुगतान खाता। प्राप्ति व भुगतान खाता बहुत इजी है। आपने इलेवेंथ क्लास के अंदर जो कैश बुक बनाई ना, वही है ये। ठीक है, साल में जो भी हमें पैसा मिल रहा है, चाहे वो कहीं से भी आए, हमें यहां पर लिख देना है। साल के दौरान अगर हमने कहीं पर भी पेमेंट किया है, यानी हमारे यहाँ से अगर पैसा गया, वो चाहे कैश में गया हो या चेक के थ्रू गया हो, वो अपने को लिखना होता है। ठीक है, अब इस अकाउंट का फॉर्मेट क्या होता है? अच्छा एक चीज बताओ, क्या रिसिप्ट एंड payment account में रिवेन्यू टाइप की चीजें आती हैं? कल ही पढ़ा हमने, रिवेन्यू मतलब क्या था, जिसका बेनिफिट एक साल के अंदर अंदर होता है। रिवेन्यू में रिसिप्ट भी होती है और पेमेंट भी होते हैं। सैलरी रिसीव हुई है, रिवेन्यू है। सैलरी पे करिए, रिवेन्यू है। कैपिटल टाइप के एक्सपेंस या रिसिप्ट क्या थी, जिसका बेनिफिट एक साल के ज्यादा के लिए होता है, ठीक है। जैसे हमने प्लांट परचेज किया, मशीन परचेज करी, शॉर्ट में कहें तो एसेट से रिलेटेड जो चीजें होती हैं वो कैपिटल है, और जो नॉर्मल एक्सपेंस होते हैं बिजनेस में, नॉर्मल जो रिसिप्ट होती है वो रिवेन्यू होता है। अब अभी अभी मैंने आपको एक चीज बताई, मैंने कहा हम रिसिप्ट एंड पेमेंट में सिर्फ ये देखते हैं पैसा आया या नहीं आया, हम कभी भी उसके सोर्स को दिमाग में ही नहीं रखेंगे। Receipt and payment account ये माथाफोड़ी नहीं करता रिवेन्यू है कि कैपिटल है, वो तो सीधा एक चीज बोलता है। हमने कहा भाई सैलरी मिली, मैं उसको समझाने गया, मैंने कहा देख भाई सैलरी रिवेन्यू है, वो कहेगा दिमाग मत खाओ, पैसा आया, मैंने कहा आया, बोला लिख दो, बात खत्म, मुझे मत बताओ रिवेन्यू या कैपिटल। चीज क्लियर हो रही है? यानी रिसिप्ट एंड payment account को रिवेन्यू और कैपिटल से कोई मतलब नहीं है, वो सिर्फ एक चीज जानता है, पैसा आया तो रिसिप्ट हो गई लिख दो, पैसा गया तो पेमेंट हो गया। अब चाहे वो रिवेन्यू के लिए पैसा जा रहा है या कैपिटल के लिए पैसा जा रहा है, मुझे इससे कोई मतलब नहीं है। यानी कि क्या रिसिप्ट एंड पेमेंट में रिवेन्यू आइटम भी आती है? यस। और क्या यहां कैपिटल आइटम भी आती है? यस। बताओ क्यों? क्योंकि रिवेन्यू में पैसा आया तो भी लिखेगा, कैपिटल में पैसा आया तो भी लिखेगा, एसेट्स बेची पैसा आया तो भी लिखेगा, सैलरी रिसीव हुई पैसा आया तो भी लिखेगा। दोनों चीजें क्लियर है पॉइंट? यानी कि क्या कह सकता हूं, रिसिप्ट एंड पेमेंट में रिवेन्यू टाइप की चीजें भी आती है और कैपिटल टाइप की चीजें भी आती है, ठीक है। अब ये बनता कैसे, बहुत ही इजी सा फॉर्मेट है इसका, receipt and payment account. जैसे कि हम सीखते हुए आ रहे हैं अभी तक, दो साइड होती है हमारे पास। इलेवेंथ में आप इसका पूरा फॉर्मेट बनाते थे, डेट, पर्टिकुलर, जी जेएफ और amount, date, particular, J F, amount. अभी क्या है, दो साइड ही बनानी है अपने को, डेबिट साइड, क्रेडिट साइड, जिसमें भी पर्टिकुलर अमाउंट, पर्टिकुलर अमाउंट, बस ये है, ठीक है। ये है पर्टिकुलर अमाउंट, पर्टिकुलर और अमाउंट, ठीक है। अब इसकी स्टार्टिंग कहां से करनी है, जैसे हम कैश बुक बनाते हैं तो साल के स्टार्टिंग में हमारे पास कैश का ओपनिंग बैलेंस होता है, याद है टू बैलेंस बीडी लिखते थे जब कैश बुक बनाते थे, यहां पर भी सेम है। मैं अगर इकतीस मार्च सपोज कीजिए इकतीस मार्च दो हज़ार बाईस को हमारी बुक्स क्या हो रही है, बंद हो रही है, तो इस दिन अगर मैं बना रहा हूं तो सबसे पहले मुझे ये देखना है एक अप्रैल दो हज़ार इक्कीस को साल के स्टार्टिंग में कितनी मेरे पास कैश पड़ी थी, या अगर मेरे पास बैंक बैलेंस था तो कितना था। तो शुरुआत कहां से करेंगे, साल के स्टार्टिंग में कितना पैसा था, जिसे हम बोलते हैं टू बैलेंस बीडी।
ठीक है। ये बैलेंस किस किस का हो सकता है? ये बैलेंस हो सकता है कैश का, या ये बैलेंस हो सकता है बैंक का, दोनों का, ठीक है। तो हमें सबसे पहले स्टार्टिंग में कितनी कैश थी उससे इसको लिख देना है सबसे पहले, टू बैलेंस बी डी, जो क्वेश्चन आपको खुद बताएगा। इसके बाद अब जो भी आपके बिजनेस में पैसा आता है, रिसिप्ट होती है, सबको डेबिट में लिखते जाओ। कोई चीज आती है तो क्या करते हैं, डेबिट करते हैं। तो हमारे पास पैसा आ रहा है, डेबिट में लिखते जाओ, ठीक है। पैसा कहां कहां से आ सकता है, कल मैंने आपको income के कुछ सोर्स बताए थे, कोई भी पांच सोर्स कौन बताएगा? हम्म donation. सबसे पहले टू में क्या लिखेंगे, donation से भी पहले लिखना है टू सब्सक्रिप्शन, चंदा प्राप्त होगा आपको, रिसीव हो रहा है, सब्सक्रिप्शन रिसीव, ठीक है। फिर donation मिला, टू donation, और क्या हुआ, लेगेसीज मिली, लेगेसीज में अमाउंट आना चाहिए, ध्यान रखना, एसेट्स आने पर नहीं लिखेंगे क्योंकि रिसिप्ट पेमेंट का रिलेशन पैसों से होता है, कैश से, ठीक है। लेगेसी, फिर न्यूज़पेपर बेच दिए, पैसा आएगा, टू सेल ऑफ न्यूज़पेपर। देखो फिर से सुन लेना, सिर्फ इतना सोचो पैसा आया या नहीं आया। पैसा आया तो रिसिप्ट में लिख दो, चाहे कहीं से भी आया हो, हमें इससे कोई मतलब नहीं है। अगर उसने बोल दिया पैसा रिसीव हो रहा है तो यहां लिख देंगे, उसका सोर्स लिखना है। Clear? Sale of scrap, sale of depreciation में पैसा जाता है क्या कभी? क्या डेप्रिसिएशन कभी कैश में लगता है? डेप्रिसिएशन लगने से हमारे यहां से पैसा जाएगा? कभी नहीं जाता, ध्यान रखना। तो इसका रिलेशन सिर्फ वापस सुन लेना किससे होगा, पैसा आ रहा है तो डेबिट में, पैसा जा रहा है तो क्रेडिट में। क्लियर है पॉइंट? ये सारी आइटम जो हमने कल पढ़ी थी ना, ये रिवेन्यू नेचर की है, हर साल मिलती है। सब्सक्रिप्शन हर साल मिलता है, donation हर साल मिलता है, लेगेसीज हो सकता है हर साल मिल जाए, ठीक है। न्यूज़पेपर हर साल बेचते अपन, रद्दी हर साल बेचते अपन। कुछ चीजें ऐसी भी होती है जो कैपिटल नेचर की, जैसे मैंने मशीन बेच दी, मशीन बेची तो पैसा आएगा कि नहीं आएगा? आएगा। तो बस पैसा आते ही तो लिखना है, बात ही खत्म। क्लियर? मशीन बेची या कोई एसेट्स बेची तो क्या लिखूंगा, to sale of fixed assets, fixed asset बेच दी। मेरे पास इन्वेस्टमेंट पड़े थे, बेच दिए, पैसा आएगा। समझते हो इन्वेस्टमेंट क्या होता है? मैंने किसी कंपनी में पैसा लगा रखा है, हमारे लिए इन्वेस्टमेंट है, उसको सेल कर दिया, पैसा आएगा। आएगा तो कहाँ लिखना है, टू में, टू सेल ऑफ इन्वेस्टमेंट। इस इन्वेस्टमेंट पे आपको income मिल सकती है, जैसे ब्याज मिल गया है ना, इंटरेस्ट, क्या लिखूंगा, टू इंटरेस्ट ऑन इन्वेस्टमेंट।
क्लियर? ये हमने कुछ एग्जाम्पल पढ़े अभी, ठीक है, पूरी इंक्लूसिव लिस्ट नहीं है, पूरी लिस्ट नहीं दे रखी है। क्या मैंने यहां पर रेवेन्यू आइटम भी लिखी, क्या मैंने यहां कैपिटल आइटम भी लिखी? यस। तो वापस सुनना, क्या हम यहां पर जब चीजों को लिखेंगे तो मैं ये देखूंगा क्या कि ये कैपिटल है या रेवेन्यू है? नहीं, मैं ये देखूंगा पैसा आ रहा है या नहीं आ रहा है। पैसा आ रहा है तो डेबिट में लिखना है। इसी तरीके से अगर पैसा जा रहा है, पेमेंट हो रहा है तो क्रेडिट में लिखना है, ठीक है। क्या कह सकता हूं ये रिसिप्ट साइड हो गई, ये हो गई रिसिप्ट साइड, और ये हो गया हमारा पेमेंट साइड। अब पेमेंट हम किस किस चीज का कर सकते हैं, पहले रिवेन्यू आइटम देखते हैं। बाई में इलेक्ट्रिसिटी एक्सपेंस, बिजली का बिल आया, सैलरी पे कर सकते हैं बाई सैलरी, ठीक है, रेंट पे कर सकते हैं बाई रेंट, ब्याज चुका सकते हैं बाई इंटरेस्ट, ठीक है। और बताओ क्या क्या खर्चे हो सकते हैं? By water bill, water bill. एक होता है बाय ऑनरेरियम, कुछ नए नए वर्ड्स भी आएंगे अब जिनको अब अच्छे से समझना है। ऑनरेरियम जो होता है इसका हिंदी में अर्थ होता है मानदेय। मानदेय का मतलब क्या होता है, ये जो क्लब होते हैं ये अपने क्लब को बढ़ाने के लिए, ग्रोथ करने के लिए, ताकि नए नए इसमें मेंबर जुड़े, ये सेलिब्रिटीज को बुला सकते हैं या किसी एक वी I P person को अपने आप बुला सकते हैं कोई एक बड़े फंक्शन के अंदर, ताकि लोग जाने इनको। आ रहे समझ में? तो जब हम किसी वी I P को बुलाते हैं तो क्या कुछ खर्चा भी लगता है उसका? यस। हमने, जैसे आपने सुना जोधपुर में कल्याण ज्वेलर्स खुला था, याद है? कौन आया था? अमिताभ बच्चन, ठीक है। तो अमिताभ बच्चन जब आया तो उसकी आओ भगत के ऊपर कुछ खर्चा किया, क्या क्या खर्चा किया? माला वाला पहनाई, नाश्ता वास्ता कराया होगा, है ना। तो वो जो खर्चा होता है किसी वी I P को बुलाने के लिए, किसी वी I P को बुलाने के लिए जो हम एक्सपेंस करते हैं, उसी एक्सपेंस का नाम क्या होता है? ऑनरेरियम, ठीक है। क्लब बहुत ज्यादा ये ऐसे एक्सपेंस करता है। क्लियर है? चलो और क्या क्या खर्चे हो सकते हैं बताओ। material खरीद सकते हैं अपन, क्या लिखेंगे? By material. और अच्छा ये सारे एक्सपेंस कौन से हैं? रिवेन्यू टाइप के, जो हर साल करते हैं। अब कैपिटल टाइप के एक्सपेंस ऐसे कर रहे हैं जिसमें हमारे यहां से पैसा जाता है, बताओ क्या क्या हो सकता है? एसेट्स खरीद सकते हैं, एसेट्स बेचा पैसा आया, एसेट्स खरीदेंगे तो पैसा जाएगा भी ना। पेमेंट हो रहा है तो इधर लिखना है, पेमेंट चाहे कहीं पर भी आप करो, बाई साइड में आएगा। क्या लिखेंगे? By purchase of fixed assets. आपको पूरा लिखना फिक्स्ड एसेट्स, ठीक है। अच्छा इन्वेस्टमेंट बेचे तो पैसा आया था, इस इन्वेस्टमेंट खरीद भी तो सकते हैं तो पैसा जाएगा भी, कहां लिखेंगे? बाई साइड में, बाय परचेज ऑफ इन्वेस्टमेंट, ठीक है, लगभग ये हमने यहाँ पर लगभग चीजें कवर कर ली। ठीक है, तो वापस बताओ, रिसिप्ट एंड payment account जब हम बनाएंगे तो सिर्फ क्या सोचोगे, पैसा आ रहा है तो डेबिट में लिखना है, पैसा जा रहा है तो क्रेडिट में लिखना है, और साल के एंड में अब कितना बैलेंस बचा वो अपने आप पता चल जाएगा। इतना बैलेंस था हमारे पास, फिर इतना और पैसा आया। ठीक है, सपोज करो जैसे मैं बोल देता हूं मेरे पास ओपनिंग में दोनों मिला के पचास हजार रुपए थे, फिर मेरे पास इन सब में से मिलाकर एक लाख रुपए और आ गए, कितने हो गए, डेढ़ लाख, और मैंने ये सब मिला के खर्चा कर दिया सपोज करो एक लाख बीस हजार का, बताओ क्या बचा, बीस की तीस, तीस हजार बच गए, पचास हजार तो ओपनिंग में थे, एक लाख और आए, कितने हो गए, डेढ़ लाख रुपए। डेढ़ लाख में से मैंने एक लाख बीस हजार का क्या कर दिया, खर्चा कर दिया, तो आपके पास क्या बचा, तीस हजार रुपए बचे। वो तीस हजार जो होगा वही तो बैलेंस होगा साल के एंड का, कि अब मेरे पास ये पैसा बचा हुआ है, उसे हम बोलते हैं क्लोजिंग बैलेंस। और क्लोजिंग बैलेंस को लिखा जाता है बाय बैलेंस सी डी। ये क्या था, बाय टू बैलेंस बी डी, ये क्या होगा, सी डी, बैलेंसिंग फिगर, जिसमें हमारे पास कैश या बैंक ये दोनों बैलेंस आ जाए। कई बार हो सकता है क्वेश्चन आपको क्लोजिंग में कैश का बता दे तो बैलेंसिंग फिगर बैंक का आ जाएगा, बैंक का बता दे तो बैलेंसिंग फिगर कैश का आ जाएगा, और कुछ नहीं बोला है तो हमें मान के चलना है कि सिर्फ हमारे पास कैश ही है, बैंक है ही नहीं। क्लियर? ये छोटा सा हमारे क्या है इसका फॉर्मेट है जो आपको अभी के अभी उतारना है, फिर इसके ऊपर अपन करेंगे आज प्रैक्टिकल क्वेश्चन। फटाफट उतारो अब इसको। हुँ?
वो वो यानी कैश बैंक।
बेटा मैं दो मिनट वेस्ट कर दूंगा, कैमरा और चालू, नाम ले लिया तो इज्जत खराब हो जाएगी, ध्यान रख लेना। देखो, prepare the following particular taken from the cash book. कह रहा है कि ये हमें इंफॉर्मेशन कुछ दे रखी है जो कैश बुक से ली गई है, of a health club. Health club मतलब स्वास्थ्य के लिए जो इन्होंने क्लब बना रखा है। Prepare a receipt and payment account. क्या बनाना है, सिर्फ रिसिप्ट और payment account आपको बनाना है। अब देखो इंफॉर्मेशन क्या क्या दे रखी है। सबसे पहले इसने लिख दिया ओपनिंग बैलेंस, प्रारंभिक शेष कितना दिया हुआ है, कैश इन हैंड और कैश एट बैंक। क्या मतलब हुआ इसका, कैश इन हैंड यानी हमारे पास कैश कितनी है और बैंक में बैलेंस कितना है, यानी इसने क्या बता दिया, ओपनिंग बैलेंस। तो यहीं से तो हम स्टार्टिंग करते हैं इसकी। क्या बनाना अपने को, receipt and payment account. तो यहां पर लिखेंगे हम, ये हो गई डेबिट साइड, ये हो गई हमारी क्रेडिट साइड। यहां पर लिखते हैं पर्टिकुलर, आप चाहो तो यहां लिख सकते हो रिसिप्ट भी याद रखने के लिए, अमाउंट, पर्टिकुलर, amount. Sir G F वगैरह लिखने की जरूरत है क्या? है नहीं है, अब आप बच्चे नहीं रहे, ट्वेल्थ में आ चुके हो। सबसे पहले अपने को लिखा हुआ है ओपनिंग बैलेंस, क्या कहां लिखूं? हम्म दीपाली टू में कि बाई में? बेटे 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 टू में। अच्छा ये टू में क्यों आता है बता सकते हो? जब भी आप किसी एसेट्स का अकाउंट बनाओ, पता वास्तव में किसका अकाउंट है? ये कैश और बैंक का अकाउंट है। रिसिप्ट और पेमेंट क्या है? कैश और बैंक के बारे में बात करता है, रियल अकाउंट है। हर वो चीज जो एसेट से संबंधित होती है कौन सा अकाउंट होता है? रियल अकाउंट, वस्तुगत खाता। तो एसेट से रिलेटेड जो भी अकाउंट होते हैं उसका बैलेंस क्या होगा? डेबिट, क्योंकि एसेट्स हमेशा बढ़ने पर क्या होती है? डेबिट। तो एसेट्स का बैलेंस भी हमेशा क्या आएगा? Debit, opening balance. तो कहां लिखूंगा मैं? डेबिट साइड में टू बैलेंस बीडी। अगर ये कोई लाइबिलिटी का अकाउंट होता तो लाइबिलिटी का बैलेंस क्या होता है? क्रेडिट, तो उसका ओपनिंग बैलेंस इधर आता। समझ गए? तो साथ में इस चीजों को भी कवर करते जाना। To balance B D, cash, cash in hand और कैश एट बैंक को मैं शॉर्ट में लिख देता हूं कैश और बैंक। कैश इन हैंड हमारे पास में था फाइव थाउजेंड, कितना था? पांच हजार। और कैश एट बैंक था हमारे पास पच्चीस हजार, सीधा बाहर ही लिख देता हूं पांच हजार और पच्चीस हजार। अब ध्यान से सुनते रहना और ये बताना रिसिप्ट है या पेमेंट है, ठीक है, किसी से भी पूछ सकता हूं। अगला लिखा हुआ सब्सक्रिप्शन, दिव्यांशु रिसिप्ट, सब्सक्रिप्शन क्या होता है? चंदा। अच्छा आप कौन हो? हम कौन है? इंसान है नहीं, हम कौन है जब अकाउंटिंग कर रहे हैं? हम बिजनेस हैं, बिजनेसमैन नहीं है, निकम्मे। बिजनेसमैन तो आपने अपने आप को ऑनर मान लिया। हम बिजनेस हैं जो ट्रांजेक्शन कर रहा है, हम एक क्लब है, हम क्लब के मेंबर नहीं है, ये ध्यान रखना। तो क्लब के लिए सब्सक्रिप्शन हमेशा रिसीव होगा, बिजनेस में तो हमेशा सब्सक्रिप्शन प्राप्त होगा, उसको रिसीव होगा। तो इसलिए हमें अपने आप को हमेशा बिजनेस मान के अकाउंटिंग करनी होती है। आपने इलेवेंथ में पढ़ रखा है ड्यूल एस्पेक्ट कॉन्सेप्ट, दोहरी लेखांकन अवधारणा या फिर दोहरी पृथक अस्तित्व अवधारणा, जिसमें हमने क्या पढ़ा था? बिजनेस का मालिक अलग होगा, बिजनेस अलग होगा। आप अपने आप को हमेशा व्यवसाय मानकर लेखांकन करेंगे, आप अपने को बिजनेस मानकर अकाउंटिंग करेंगे, ठीक है। सब्सक्रिप्शन अपने को मिला है तो कहां आएगा? टू में। रिसिप्ट हुआ है टू सब्सक्रिप्शन, ये मिला है one lakh sixty five thousand. Next donation, Mohit receipt कहां लिखो? टू में कि बाई में? टू में। टू donation ये भी मिला है अच्छा, इसने ये नहीं लिखा donation रिसीव, इसने सिर्फ donation लिखा है, तो इसका नॉर्मल नेचर ध्यान रखना रिसिप्ट का ही होगा। हम क्लब हैं तो donation मुझे सामान्य रूप से तो मिलता ही है, हम donation देते अगर कभी हैं तो वो क्लियरली आपको बताएगा हमने donation दिया है। नॉर्मल इनका नेचर क्या होता है, रिसिप्ट का। donation मिला हमें कितना, थर्टी फाइव थाउजेंड रिसिप्ट हुई है तो डेबिट में लिख दिया, ठीक है। नेक्स्ट इन्वेस्टमेंट परचेज विधि,
क्रेडिट साइड आएगा।
क्यों
हमने परचेज,
इन्वेस्टमेंट हमने खरीदे तो क्रेडिट साइड आएगा, सही है, लेकिन क्यों?
क्योंकि हमने पैसे चुकाए हैं।
यस, हमने पेमेंट किया, पैसा गया, पैसा आए तो डेबिट में, पैसा जाए तो क्रेडिट में। क्या लिखेंगे? By investment purchase. तो देखो सिर्फ दिमाग कहाँ रखना है, पैसा आ रहा है या जा रहा है, आ रहा है तो डेबिट में, जा रहा है तो क्रेडिट में, ठीक है। इन्वेस्टमेंट खरीदे हमने एट्टी थाउजेंड के। नेक्स्ट नेक्स्ट है हमारे पास रेंट पेड। मोनिका,
और क्रेडिट पैसे दिए हैं
क्यों हमने पे किया, पैसा गया हमारे यहां से, तो बाय रेंट पेड। अच्छा बताना जरा, इन्वेस्टमेंट कौन सी आइटम थी, रिवेन्यू या capital? Investment capital item, long term purpose से हम पैसा इन्वेस्ट करते हैं। रेंट पे किया कौन सी आइटम है? Revenue item. क्यों? एक साल के अंदर अंदर उसका बेनिफिट होता है, रेगुलर बेसिस पर हम पे कर रहे हैं। नेक्स्ट है जनरल एक्सपेंस। खुशबू टू में पैसा आए तो कहां लिखना है? डेबिट साइड, जाए तो क्रेडिट साइड। तो एक्सपेंस में हम पैसा हमें मिलता है कि हम देते हैं? हम देते हैं तो पैसा जा रहा है, पैसा जा रहा है तो बस बाय जनरल एक्सपेंस। कितने गए जनरल एक्सपेंस हमारे लग गए इक्कीस हजार पांच सौ। Next postage and stationery, Manshu
credit side, क्योंकि वो एक्सपेंस है।
क्यों? एक्सपेंस है, पेमेंट हो रहा है, पैसा जा रहा है हमारे यहां से बाई साइड में, by stationery and postage and stationery, postage and stationery, ये था two thousand. Next courier charges, Mohit, courier charges payment में पैसा जा रहा है, बाय कितने गए one thousand. Next Govind, sundry expense, पैसा आया या गया? हम्म गया, तो टू में या बाई में? बाई में। क्या लिखें? By sundry. अब देखो यहां तक अपन ने क्या किया, अभी तक सारी जो भी रिसिप्ट थी वो डेबिट में लिख दी, सारे जो भी पेमेंट थे वो क्रेडिट में लिख दी। अब क्या करना, अपने को बैलेंस निकालना है। अब हमें क्वेश्चन में ना इसने बैलेंस दे रखा क्लोजिंग कैश इन हैंड, मतलब क्लोजिंग में कैश कितनी थी बारह हजार, वो तो दे दी, यानी अब गायब क्या कर दिया इसने, क्लोजिंग का बैंक बैलेंस। समझ गए? तो अब मैं क्लोजिंग के लिए क्या लिखूंगा, बाई साइड में ओपनिंग बैलेंस टू में आता है, क्लोजिंग बैलेंस बाई में, बाय बैलेंस सीडी, जिसमें आपको इसने कैश का बैलेंस बता दिया, कितना बोला इसने ट्वेल्व थाउजेंड, बारह हजार। तो अब ये आपसे पूछ रहा है बैंक बैलेंस क्या होगा, यानी ये आ जाएगा बैलेंसिंग फिगर। कैसे निकालते थे अकाउंट का बैलेंस? जिसकी टोटल ज्यादा है दोनों तरफ लिख दो, ऐसे निकालते थे बैलेंस। इसकी टोटल ज्यादा आएगी तभी तो इधर बैलेंस निकलेगा, ठीक है। करते टोटल पांच हजार, पच्चीस हजार, एक पैंसठ और पैंतीस हजार, दो लाख तीस हजार। तो इसकी टोटल ज्यादा है, दोनों तरफ लिख दो, दो लाख तीस हजार, दो लाख तीस हजार। अब दीपाली क्या करें,
क्या करें, माइनस आएगा माइनस कर
इसमें से ये सब माइनस कर दो, ठीक है। अब ये सब क्या, माइनस अस्सी हजार, माइनस बीस हजार, या आप है ना ये भी कर सकते हो, इनको टोटल करके भी इसमें से माइनस कर सकते हो, ठीक है। एग्जाम में क्या करोगे, टोटल करके माइनस करना है, नाइन्टी वन थाउजेंड, ठीक है।
टोटल माइनस
ये आया हमारा बैलेंस, छाप दो फटाफट।
अब एक चीज ध्यान रखना, एग्जाम में जो क्वेश्चन आएगा वो फाइनल अकाउंट में से आपके income and expenditure account बनाने का एक क्वेश्चन आएगा, ठीक है। जो इस चैप्टर का बेसिक कॉन्सेप्ट होने वाला है ना, उसकी तरफ ध्यान देना। हम सबसे पहले जो अकाउंट बनाते हैं वो रिसिप्ट एंड payment account बनाते हैं, बट एग्जाम में पॉसिबिलिटी ये रहती है कि आपको क्वेश्चन खुद ही दे देता है रिसिप्ट एंड payment account, ठीक है, और वो कहता है income एक्सपेंडिचर आपको अकाउंट बनाना है, क्लियर। अब सबका ध्यान इधर होना चाहिए। सबसे पहले हमेशा बनता है receipt receipt and payment account, जिसमें अभी मैंने आपको बताया था, क्या इसमें रेवेन्यू आइटम भी आती है? यस, इसमें एक साल वाली चीजें भी आती है और इसमें कैपिटल आइटम भी आती है। पढ़ चुके हैं रेवेन्यू आइटम क्या और कैपिटल आइटम क्या है, क्लियर। अब हमें क्या करना है, हमें इसमें से जो रेवेन्यू आइटम है उनको उठा के एक अकाउंट में ट्रांसफर करना होता है और जो कैपिटल आइटम है उनको उठा के दूसरे अकाउंट में ट्रांसफर करना होता है, ठीक है। हाँ, तो हमें क्या करना है, इसमें से जो रिसिप्ट एंड पेमेंट में रेवेन्यू भी आ रखी है और रिसिप्ट एंड पेमेंट में कैपिटल भी आ रखी है, इस रेवेन्यू को उठा के हमें एक दूसरे अकाउंट में डालना होता है, उसी का नाम होता है income and expenditure account.
यानी रिवेन्यू आइटम मतलब वही होती है जो income और एक्सपेंस है, क्योंकि एसेट्स एंड लायबिलिटीज जो होता है वो तो कैपिटल होते हैं, समझ पा रहे हो? तो रिसिप्ट एंड पेमेंट में आपको जाना है और वहां ढूंढना है कौन कौन से रिवेन्यू आइटम है एक साल के अंदर अंदर जिनका बेनिफिट होता है, ठीक है, जैसे subscription, donation, rent, electricity expense, वो सब क्या थे, रिवेन्यू आइटम थी। उनको उठा के हमें कहां डालना है, income एक्सपेंडिचर। यानी कि आप बताओ income एक्सपेंडिचर किसकी हेल्प से बनाओगे, रिसिप्ट एंड पेमेंट से। हमें और कुछ नहीं देखना, मैं रिसिप्ट एंड पेमेंट में जाऊंगा और वहां से ढूंढूंगा कौन कौन सी रिवेन्यू आइटम है, उठाऊंगा और कहां ले जाऊंगा, income एंड एक्सपेंडिचर account. और वहीं से हमें सारी कैपिटल आइटम ढूंढनी है और कहां ले जानी है, बैलेंस शीट में। बैलेंस शीट अकाउंट नहीं होता है, क्या होता है, स्टेटमेंट। बताया था मैंने आपको। तो बैलेंस शीट कभी भी अकाउंट नहीं होता है, ये एक स्टेटमेंट होता है। और ये जो है ये क्या होता है, ये अकाउंट होता है, ठीक है। यानी हमें करना क्या है, मुझे रिसिप्ट एंड पेमेंट क्वेश्चन खुद दे देगा, उसके अंदर रिवेन्यू आइटम भी होती है, उसमें कैपिटल आइटम भी होती है। मुझे वहां से सारे रिवेन्यू आइटम ढूंढनी है और कहां डाल देनी है, income एक्सपेंडिचर में। यानी रिवेन्यू में अगर कोई चीज income है तो income साइड में जाएगी, कोई चीज एक्सपेंस है तो एक्सपेंस साइड में जाएगा। अब साइड कौन सी होती है वो अभी समझाऊंगा। कैपिटल आइटम है तो कहां चली जाएगी, बैलेंस शीट में, ठीक है। लेकिन विद सम adjustment, सीधे सीधे नहीं जाएगा, वहां हमें करने पड़ेंगे कुछ adjustment. जो सबसे इंटरेस्टिंग पॉइंट है इस चैप्टर का, जब आप चीजें रिसिप्ट एंड पेमेंट से उठा के लाओगे income एक्सपेंडिचर में, तो हमें कुछ adjustment करने पड़ेंगे जो आपने इलेवेंथ क्लास में पढ़ रखे हैं फाइनल अकाउंट। पढ़े मैं मान के चल रहा हूं आपको कुछ नहीं आता सर, हम भी यही मान के चल रहे हैं, आता है outstanding expense, prepaid expense, accrued income, unearned income, depreciation, consumption, जो भी आपने फाइनल अकाउंट्स में पढ़ा ना, वो का वो चीज यहां पर वापस आ गई, ठीक है। मैं आपको बिल्कुल स्टार्टिंग से कराऊंगा कि adjustment क्या है। यानी कि हमें income एक्सपेंडिचर बनाने से पहले ये सीखना पड़ेगा कि adjustment क्या क्या होंगे, तो फर्स्ट हमें ये सीखना है। इसी के साथ जब हम कैपिटल आइटम को भी उठा के लेके जाएंगे बैलेंस शीट में, तो भी हमें कुछ adjustment करने पड़ेंगे, ठीक है। अब वो adjustment क्या क्या होंगे उसकी अभी मैं एक लिस्ट बना देता हूं। सबसे पहले तो कि हम जो भी adjustment करेंगे वो क्या क्या होंगे। अगर आपने ये adjustment अच्छे से समझ ली, मैं जब adjustment कराऊंगा तो मैं आपको तीनों चीजें बताऊंगा कि adjustment जब हम करेंगे तो इन तीनों पे क्या इफेक्ट पड़ेगा, ठीक है। तो लगभग आपका चैप्टर यहाँ adjustment में ही खत्म हो जाएगा। फिर होगा क्या, ये सारे adjustment एक साथ आएंगे, ठीक है। अब पहले तो adjustment कौन कौन से होंगे। सबसे पहला adjustment होगा आउटस्टैंडिंग एक्सपेंस, हिंदी में इसे कहा जाता है अदत्त व्यय, अदत्त व्यय। दूसरा हमारे पास होगा prepaid expense,
पूर्वदत्त व्यय। थर्ड होता है हमारे पास adjustment Accrued income, Hindi में क्या बोलते हैं?
Accrued income.
उपार्जित आय। हिंदी भी आनी चाहिए, हिंदी मीडियम वालों को तो कम से कम। यार इंग्लिश नहीं आ रही है।
Unearned income.
Unearned income, unearned income.
Unearned income Hindi में क्या बोलते हैं?
पता ही नहीं।
शाबाश, अनुपार्जित आय, अनुपार्जित आय। सर आप मान ही लो हमें कुछ नहीं आ रहा है ना।
Manager commission, manager commission
Next depreciation. अच्छा डेप्रिसिएशन से पहले हम कवर करेंगे consumption.
ये नहीं है।
ये नहीं पढ़ा आपने ये
नहीं।
नो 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 नो, ये आई
consumption of material, ठीक है, जिसे हम बोल सकते हैं सामग्री का उपभोग, सामग्री का उपभोग।
मैनेजर कमीशन Sandeep trader
तो एडजस्टमेंट होता है
provision for doubtful debts. अरे वही तो
consumption of material. उसके बाद आएगा डेप्रिसिएशन, डेप्रिसिएशन मूल्यह्रास, ठीक है। उसके बाद में आपके अदर पॉइंट्स, यानी लगभग आपकी एक से लेकर छह तक में ही आपका पूरा चैप्टर लगभग क्या हो जाएगा, कवर हो जाएगा। इसके अलावा एक दो छोटे मोटे पॉइंट्स और आएंगे तो आएंगे। आपका पूरा चैप्टर यही है। अगर आपको adjustment करने आ गए, ठीक है, तो आपने मान के चलो NPO का क्वेश्चन कंफर्म है, आप कर लोगे एग्जाम में, और एग्जाम में सात से आठ नंबर आपके पक्के हैं डेफिनेटली, ठीक है, जो हमें दस दिन के अंदर अंदर आपके कवर करना है, ठीक है। अब आपको ये एज it is ये बनाना है पूरा, और उसके नीचे आपको ये सारे adjustment लिखने हैं। आई income expenditure account को हिंदी में बोलते हैं आय व्यय खाता, आय व्यय खाता। और बैलेंस शीट को हिंदी में कहा जाता है चिट्ठा। फटाफट यहां तक कर लो।
पूरा बनाना टेबल होगा।
यस।